आर एस किचन ज्ञान यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके ऑल पर क्लिक करके रखें। देखिए, आज की वीडियो में मैं बताऊंगा कि स्टील को, स्टील कभी भी ख़राब हो जाए, दाग लग जाए या हार्पिक की वजह से काला हो जाए, तो आज मैं स्टील की सिंक ही नहीं, स्टील की कोई भी चीज़ हो या फिर टाइल ही क्यों ना सही, उस पर गंदगी लग जाए तो इसको साफ़ करने के लिए स्प्रे तैयार करने वाला हूँ इस वीडियो में, जो कि मैंने कर लिया है। और आपको इस वीडियो में बताऊंगा कैसे कैसे इसको तैयार करना है। तो मैंने दो तीन चीज़ों से स्प्रे तैयार किया है। आप किसी भी चीज़ को क्लीन कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं, एक मैंने स्प्रे बोतल लिया है, इसमें दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे मैंने इसमें कास्टिक सोडा और विनेगर और लेमन को यूज़ किया है। ठीक है, लगभग मैंने डेढ़ सौ दो सौ एम एल पानी में लगभग आधा चम्मच कास्टिक सोडा वाटर डाला है और इसमें लगभग मैंने चार पांच ढक्कन विनेगर डाला है और आधा लेमन डाला। अब स्प्रे देखिए तैयार हो गया है। अब इससे आप किसी भी चीज़ को क्लीन कर सकते हैं, किचन की किसी भी चीज़ को। स्टील की सिंक देख सकते हैं, इसमें दो तीन चीज़ों को मैं क्लीन करने वाला हूँ इस वीडियो में। आपको इस वीडियो को देखते रहना है, कहीं से भी स्किप नहीं करना है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करें, ऑल पर क्लिक करके रखें, क्योंकि आगे भी आपको ऐसी ऐसी यूज़फुल टिप्स मिलती रहेंगी। देखिए स्टील की सिंक पे मैंने स्प्रे किया है और आप इसको कपड़े से भी पोंछ सकते हैं, चाहे इसको धो भी सकते हैं। अगर धोते हैं तो धोने के बाद में कपड़े से साफ़ ज़रूर करना चाहिए। स्टील पर अगर पानी की छींटें रह गई तो वहीं से जंग पकड़ना शुरू हो जाता है। तो देख सकते हैं छोटा वीडियो है, ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं है, वीडियो को पूरा देखना है। देखिए सबसे पहले हमने स्टील की सिंक को क्लीन किया है। अब दूसरी चीज़ हम टाइल करने वाले हैं। देख सकते हैं दाग सामने टाइल पर इस तरह से स्प्रे करेंगे। ये मैंने खाली बोतल कॉलिन का लिया था, उसी में मैंने स्प्रे तैयार किया। देखिए कपड़ा लिया है मैंने सूती और इससे इस तरह से पूंछ देंगे, साफ़ कर दिया। देखिए इस तरह से टाइल को क्लीन कर लेंगे, चाहे कितनी भी गंदी टाइल हो, कितनी भी गंदी स्टील हो। तो देख सकते हैं इस तरह से। तो देख सकते हैं कपड़े से हमने साफ़ कर दिया है टाइल को। इस तरह से स्प्रे करके उसको साफ़ कर देंगे, या फिर चाहे तो आप धो भी सकते हैं और या फिर आप कपड़े से साफ़ भी कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है आपको धोना ही है, क्योंकि ये ज़्यादा हार्ड केमिकल नहीं है। ये केमिकल ऐसे हैं कि आपकी किचन के में जितनी भी चीज़ें हैं सभी को साफ़ सुथरा रखते हैं हमेशा के लिए। Thank you.